ब्रह्म देवता की पूजा क्यों नहीं होती? सृष्टि के रचयिता ब्रह्मा का मंदिर पूरी दुनिया में केवल एक ही स्थान पुष्कर में है। क्या हमने और आपने इस ओर कभी ध्यान दिया है? चलिए, Radio Hindustan में मैं उमा प्रभाकरण आज आपको इस कहानी से रूबरू कराती हूँ। एक बार ब्रह्मा जी के हृदय में पूरी धरती के उद्धार करने की बात आई और उन्होंने मन ही मन यज्ञ करने का विचार किया। उसके पश्चात वे यज्ञ करने के लिए धरती पर स्थान ढूँढने लगे। फिर उन्हें लगा कि अपनी भुजाओं से निकले कमल के फूल को धरती पर गिराता हूँ। जिस स्थान पर यह पुष्प गिरेगा, उसी स्थान पर मंदिर की स्थापना होगी और यज्ञ भी होगा। कथा के अनुसार यह स्थान राजस्थान के पुष्कर में स्थित है। ब्रह्मा जी पुष्कर यज्ञ करने पहुँचे। सभी देवी देवतागण भी वहाँ यज्ञ स्थल में पहुँच गए। केवल उनकी पत्नी सरस्वती समय पर नहीं पहुँच पाई। शुभ मुहूर्त निकलता जा रहा था और यज्ञ को पूरा करने के लिए ब्रह्मा जी के साथ एक स्त्री की आवश्यकता थी। शुभ मुहूर्त निकलता जा रहा है, यह देख ब्रह्मा जी ने वहाँ की स्थानीय ग्वालिन से विवाह कर लिया और यज्ञ की शुरुआत की। थोड़ी देर में ब्रह्मा जी की पत्नी सरस्वती वहाँ पहुँची और एक अन्य स्त्री को ब्रह्मा जी के साथ बैठा देख क्रोधित हो गई और उसी समय उसने ब्रह्मा जी को श्राप दिया कि पूरे संसार में उनकी पूजा नहीं होगी और कोई भी व्यक्ति उन्हें पूजा के समय स्मरण नहीं करेगा। देवी सरस्वती का क्रोध देखकर सभी देवी देवता डर गए। उन्होंने अपने श्राप को वापस लेने की विनती की। कुछ समय पश्चात सरस्वती देवी का क्रोध कम हुआ, शांत हुआ और उन्होंने कहा, जिस स्थान पर ब्रह्मा जी ने यज्ञ किया है, उसी स्थान पर उनका मंदिर बनेगा और पुष्कर मेले के समय भगवान ब्रह्मा जी की पूजा अवश्य होगी। इतना कहकर देवी सरस्वती पास में ही एक पहाड़ी पर जाकर तपस्या में लीन हो गई। कहा जाता है, आज भी वहाँ उनकी उपस्थिति है। पुष्कर सरोवर को कैलाश मानसरोवर के समान पवित्र माना जाता है। यहाँ तीन झीलें हैं, ज्येष्ठ झील ब्रह्म देवता, मध्यम विष्णु जी और लघु पुष्कर के महेश को समर्पित है। यह मंदिर राजस्थान के रत्नगिरी पर्वत की तलहटी पर स्थित है। ऐसी मान्यता है कि महाकवि कालिदास ने अपने महाकाव्य अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना इसी जगह पर की थी। सनातन धर्म में पुष्कर, कुरुक्षेत्र, गया और गंगा प्रयाग क्षेत्र को पंचतीर्थ कहा गया है। यहाँ परिक्रमा करते समय कई महर्षियों के तपोभूमि के भी दर्शन होते हैं।
अब अनुमति दीजिए उमा प्रभाकरण को, फिर मिलूँगी इसी तरह नई कहानी किस्सों के साथ। तब तक करते रहें काम और सुनते रहें Radio Hindustan. जाते जाते इतना अवश्य कहूँगी दोस्तों, पानी बचाएँ, पानी बचाना सिखाएँ, पेड़ लगाएँ, पेड़ लगाना सिखाएँ। वंदे मातरम।